हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ग्रामर। आज हम लोग बेटा इंग्लिश ग्रामर भी पढ़ेंगे और हिंदी ग्रामर भी पढ़ेंगे, मतलब कि हम लोग दोनों बुक से एक एक चैप्टर करेंगे। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये जो आपके सामने स्लाइड्स हो रहा है ये आपका हिंदी व्याकरण है और हिंदी व्याकरण का ये पहला लेसन है जो है भाषा और व्याकरण। ये भाषा और व्याकरण से आप लोग का पहला बार परिचय हो रहा होगा। देखिए इसमें बोलता क्या है कि हम जो कुछ भी बोलते हैं वह सब किसी न किसी के भाषा द्वारा ही बोला जाता है। अगर भाषा नहीं होता तो हम लोग एक दूसरे की बातों को समझ नहीं पाते। जैसे कि देखते हो आप लोग बात करते हो आपस में या अपने फ्रेंड से या अपने फैमिली में कहीं भी किसी से भी बात करते हो, कोई भी अपना विचार आपको व्यक्त करना होता है, आपको अगर भूख लगा है तो आप मम्मी से कैसे बोलते हो, बता कर ही बोलते हो, कुछ बोल कर बोलते हो। आ, वो इन्फॉर्मेशन को कन्वे करने का ज़रिया क्या है आपका भाषा है। यानी कि भाषा जो है वो आपको वह साधन है जो आपको अपने विचारों को व्यक्त करने में मदद करता है, चाहे वो किसी भी तरह से हो। या तो आप इशारे से भी बोल सकते हो, आप जो है मुँह से बोलकर भी बोल सकते हो, या फिर जो है आप लिख कर भी अपनी भाषा कन्वे कर सकते हो। जैसे कि मान लो आप अपने फ़ोन पे बात कर रहे हो तो आप किस तरीके से भाषा अपना व्यक्त कर रहे हो, बोल करके। वहीं जो है अगर मान लीजिए किसी के पास आप पत्र लिख रहे हैं या चिट्ठी लिख रहे हैं या एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो आपका भाषा व्यक्त करने का तरीका क्या हो जाएगा, लिखित रूप में हो जाएगा। और वहीं जो है अगर मान लीजिए किसी से आप इशारा से बोल रहे हैं, किस जैसे कि आप लोग क्लास में मैम जब पढ़ा रही होती है और आप लोगों को कुछ आपस में शैतानी करना होता है तो आप लोग इशारों इशारों में करते हो ना कि नहीं नहीं मुझे वो वाला कॉपी दे दे, ये कर दे, तो वो आप लोग इशारों में करते हो बदमाशी। तो इशारों में भी जो है आप अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हो, उस भाषा को हम लोग सांकेतिक भाषा कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको भाषा का परिभाषा दिया हुआ है। कहता है क्या कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा हम अपने विचारों तथा भावों को दूसरों पर प्रकट करते हैं और दूसरों के भावों को समझते हैं। बिल्कुल, यानी कि भाषा वह साधन, अभी भी मैंने बताया कि इसे आप क्या करिएगा, अपने मन के बात को व्यक्त करिएगा दूसरे के सामने या दूसरे के बात को समझिएगा। भाषा बहुत सारा होता है, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, मराठी, तमिल, तेलुगु आप लोगों ने सुना होगा, मलयालम, जहाँ जाइएगा अलग अलग प्रकार की भाषा बोली जाती है। लेकिन हमारी राष्ट्रभाषा जो है वो हिंदी भाषा है। और आपको भाषा के अगर हम लोग रूप की बात कर लें या भाषा के प्रकार कितने होते हैं, तो भाषा तीन प्रकार की होती है, मौखिक, लिखित और सांकेतिक। मौखिक वह भाषा होती है जिसको हम लोग बोल बोलते हैं या फिर सुनते हैं। लिखित भाषा वो होती है जिसको हम लोग लिखते हैं या फिर जो है किसी के द्वारा लिखा हुआ रहता है तो पढ़ते हैं। और सांकेतिक भाषा वो भाषा होती है जो किसी के किसी से हम इशारों में कुछ बोलते हैं या फिर किसी के इशारों को समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, देखिए जैसे मौखिक भाषा क्या दे, जैसे मान लीजिए कि आप अपने अपने दोस्त से टेलीफोन पे बात कर रहे हैं तो आप मुंह से बोल रहे हैं या उसकी बात को सुन रहे हैं, तो ये मौखिक भाषा का उदाहरण हो गया। लिखित भाषा हो गया हो जाता है जब हम लोग किसी के किसी को कोई बात अपना लिख कर व्यक्त करते हैं, जैसे कि पत्र लिख रहे हैं और आपका कोई दूसरा दोस्त को पत्र मिला, वो आपका पत्र पढ़ रहा है, तो वो लिखित भाषा का उदाहरण हो जाता है।
और सांकेतिक भाषा होता है जो हम लोग इशारों इशारों में बोलते हैं, जैसे कि मैंने आप लोग को समझाया कि हम लोग क्या करते हैं, जैसे कि आप जा रहे हो स्कूल तो आप क्या करते हो, अपने मम्मी मम्मी पापा को ऐसे हाथ हिला कर क्या बाय बाय बोलते हो ना, तो हाथ हिलाना क्या हुआ कि फेयरवेल का साइन हो गया, संकेत हो गया कि अब हम क्या कर रहे हैं, जा रहे हैं। तो ये सब जो है, ये जो है आपका संकेत हो गया। या जो है आ, आपको स्कूल में अगर कोई पढ़ा रहा होता है टीचर और आप हल्ला कर रहे होते हो तो ऐसे मुंह पे उंगली रखने के लिए बोलते हैं ना, ऐसे मुंह पे उंगली रख के, तो वो क्या हो गया, संकेत हो गया कि आप क्या रहिए, चुप रहिए, इशारा हो गया चुप रहने का। तो इस तरीके से जो है इशारों में जो भाषा बोली जाती है, समझी जाती है, उसको हम लोग सांकेतिक भाषा बोलते हैं। इसके अलावा जो है आपके सभी जितने भी जीव जंतु हैं वो आपस में अपने भाषा का आदान प्रदान <clears throat> या अपने विचारों का आदान प्रदान जो है वो भाषा के द्वारा ही करते हैं। देखिए जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है विभिन्न प्राणियों की बोली दी हुई है, जैसे कि मेंढक क्या क्या कैसे बोलता है, टर टर करके बोलता है, कौवा काँव काँव करके बोलता है, तोता जो है आपका टाएँ टाएँ करके बोलता है, कुत्ता भौं भौं करके बोलता है जिसको भौंकना बोलते हैं, बिल्ली म्याऊं म्याऊं करती है, चिड़िया ची ची करती है। ये सब जो है आपको अपनी भाषा में एक अपने विचारों को व्यक्त करने का काम करते हैं, भले वो हमें समझ में नहीं आती है। अगर हम बात बात करें भारतवर्ष की, तो भारत की जो मूल भाषा है वो है संस्कृत भाषा, और संस्कृत भाषा से ही जो है बहुत सारे भाषाओं का जन्म हुआ है। अब अगर भारत के अलग अलग क्षेत्र में चल जाइएगा तो वहाँ पे आपको अलग अलग भाषा का सुनने के लिए मिलेगा। जैसे कि पंजाब में जाएगा तो पंजाबी वहाँ के लोग बोलेंगे, उड़ीसा में जाएगा तो उड़िया बोलेंगे, महाराष्ट्र में जाएगा मराठी बोलेंगे, केरल में जाएगा मलयालम बोलेंगे। अलग अलग राज्यों में जो है अलग अलग भाषा बोली जाती है। अब आपको आपका चैप्टर तो यहाँ पे ख़त्म हो गया। जिन लोगों के पास बुक है वो लोग इस चैप्टर को पूरा थॉरली कम से कम तीन बार रीडिंग डालेंगे, ठीक है, तीन बार रीडिंग डालना है। जिनके पास बुक है वो लोग टिक कर लीजिए, मैं बता रही हूँ यहाँ पर, और नहीं है वो लोग कॉपी में उतार कर टिक कीजिए। पत्र लिखने में भाषा का लिखित रूप उपयोग करते हैं, सही है, ये बिल्कुल सही है, सही मार लीजिए फर्स्ट वाले में। दूसरा दिया हुआ है टेलीफोन पर भाषा का मौखिक रूप प्रयोग करते हैं, ये भी सही है, दूसरा वाला में भी सही मान लीजिए। बोलने में भाषा का लिखित रूप प्रकट होता है, नहीं, ये गलत है, तीसरा में गलत हो जाएगा। हम अपने विचार केवल बोलकर ही प्रकट करते हैं, नहीं, ये भी गलत है, इसमें भी आप रॉन्ग मार लीजिए। भारत की मूल भाषा संस्कृत है, ये सही मार लीजिए पाँच नंबर में। अब मिलान करना है, भौं भौं कौन करता है बताइए थोड़ा, भौं भौं कौन करता है बताइए सब कोई, कुत्ता करता है, भौं भौं को कुत्ता से मिला लीजिए। टाएँ टाएँ कौन करता है, तोता करता है, तोता से मिला लीजिए। टर टर, टर टर कौन करता है, मेंढक करता है, मेंढक से मिला लीजिए टर टर को। कुकड़ू को, कुकड़ू को कौन करता है, मुर्गा करता है, मुर्गा से मिला लीजिए। चू चू कौन करता है, चिड़िया करती है, चिड़िया से मिला लीजिए चू चू को। इसके अलावा काँव काँव जो आवाज़ है, काँव काँव का आवाज़ कौवा निकालता है तो कौवा से मिला लीजिए। म्याऊं म्याऊं की आवाज़ जो है वो बिल्ली निकालती है, तो म्याऊं म्याऊं को आप बिल्ली से मैच कर लीजिए। यहाँ पर आपको सही विकल्प चुनना है। बोलता है क्या कि बोलकर अपने विचारों को प्रकट करना भाषा का कौन सा रूप है, मौखिक रूप है, मौखिक के आगे टिक मार लीजिए। इसके अलावा दिया हुआ है विचारों के आदान प्रदान का साधन क्या है, भाषा है, भाषा के आगे टिक मार लीजिए। भाषा के कितने रूप हैं, तो तीन रूप है, तीन के आगे टिक मार लीजिए।
यहाँ पे आपको हिंदी GRAMMAR का पहला लेसन ख़त्म हो गया। आपको हिंदी GRAMMAR के होमवर्क में क्या करना है, ये एक्सरसाइज बनाना है। इसके अलावा जो है आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर रीडिंग डालना है। बहुत सारे बच्चे आप लोगों में से होमवर्क नहीं कर रहे हैं, मैं देख रही हूँ कौन से बच्चे होमवर्क कर रहे हैं कौन नहीं कर रहे हैं। ये बहुत गलत बात है। सब किसी को होमवर्क करना है और सब किसी को जितना काम दिया जा रहा है पूरा कंप्लीट करना है। ऐसे लापरवाही आप लोग मत करिए पढ़ाई में। अभी जो है हम लोग इंग्लिश GRAMMAR का पहला चैप्टर देख लेते हैं। देखिए इंग्लिश GRAMMAR का आपका पहला चैप्टर जो है वो दिया हुआ है आपको इंग्लिश अल्फ़ाबेट। इंग्लिश अल्फ़ाबेट होता है इंग्लिश, आपको जो अंग्रेजी वर्णमाला होती है ना, जैसे कि आप हिंदी में क ख ग घ करके पढ़ते हो वर्णों को, वैसे ही इंग्लिश में होता है हम लोग का A B C D E F G H, जो कि आप लोग के जी क्लासेस में पढ़ चुके हो, उसी को हम लोग अंग्रेजी वर्णमाला या फिर इंग्लिश अल्फ़ाबेट कहते हैं। ये अल्फ बोलता है क्या कि हम लोग वही चीज़ उन्हीं को जो आपको सबसे छोटा रूप होता है इंग्लिश भाषा का जो लघुत्तम रूप होता है उसको हम लोग लेटर बोलते हैं। और लेटर जो है वो आपको इंग्लिश अल्फ़ाबेट में कितने हैं, छब्बीस हैं, ए से लेकर जेड तक के। इन अल्फ़ाबेट्स को हम लोग दो तरीके से लिख सकते हैं, कैपिटल लेटर्स में और स्मॉल लेटर्स में। ये आपको लिखने के लिए बताया गया है पीछे के क्लासेस में कि बड़ा, जिसको हम लोग बड़ा अक्षर और छोटा अक्षर बोलते हैं, बड़ा वाला अक्षर में ए बी सी डी को जो है हम लोग तीन लाइन पर लिखते हैं और छोटा वाला अक्षर में जो है क्या करते हैं, दो लाइन में लिखते हैं। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है आपको छोटा वाला अक्षर में कैसे लिखते हैं और बड़ा वाला अक्षर में कैसे लिखते हैं। ये जो बीच वाला दिया हुआ है वो आपको हैंड राइटिंग में या फिर कर्सिव राइटिंग के लिए दिया हुआ है, तो ये फ़िलहाल आप लोग कॉपी करने की कोशिश मत कीजिएगा, इससे आपका अभी राइटिंग बिगड़ सकता है। तो अभी आप लोग को फ़िलहाल यही दो जो आपको बड़ा वाला ए बी सी डी दिया हुआ है इसको आपको सारा अपने कॉपी पे लिखना है तीन तीन लाइन पर, और यहाँ पर जो छोटा वाला ए बी सी डी दिया हुआ है इसको भी लिखना है दो दो लाइन पर, या जो जो तीन लाइन पर कोई कोई होता है वो। इसके अलावा जो है स्मॉल लेटर्स को हम लोग दो कई तरीके के समूहों में बांटते हैं। जैसे कि कुछ स्मॉल लेटर्स होते हैं जिनको हम लोग केवल दो लाइन पर लिखते हैं। देखिए जैसे कि ए है, सी है, ई है, आई है, एम एन है, इसके अलावा आर है आपको, एस है, यू है, वी है, डब्ल्यू है और एक्स है। इन सबको हम लोग दो लाइन पर लिखते हैं। कुछ को तीन लाइन पर लिखते हैं, जैसे कि बी, देखिए कौन कौन सा है आप लोग मेरे साथ पढ़िए, बी, डी, एच, के, एल और टी को तीन लाइन पर लिखा जाता है। वहीं कुछ ऐसे होते हैं जो नीचे के तीन लाइन पर लिखे जाते हैं। तो नीचे के तीन लाइन पर कौन कौन लिखा जाता है, जी, जे, क्यू, वाई और जेड। इसके अलावा चारों पर कोई कोई लिखा जाता है, जैसे कि पी और एफ। तो ये सब आप लोगों को याद रखना है, और याद नहीं भी रखिएगा तो कॉपी पर ज़रूर लिखना है, ठीक है। याद नहीं करना है इसको, केवल कॉपी पर अच्छे से लिख कर प्रैक्टिस करना है। इसके अलावा जो है जो मुख्य चीज़ आपको इस चैप्टर में है वो है वॉवेल और कॉन्सोनेंट। देखिए वॉवेल और कॉन्सोनेंट के बारे में आप लोग को यूकेजी में थोड़ा बहुत बताया गया होगा। वॉवेल जो होते हैं आपको आगे क्लास में और अच्छे से पढ़ने को मिलेंगे, लेकिन फिलहाल आपको ये ध्यान रखना है कि ए, ई, आई, ओ, यू, इसको बार बार बोलिए मेरे साथ, ए, ई आई ओ यू ये जो पांच लेटर्स हैं इनको हम लोग वॉवेल्स बोलते हैं, ठीक है, वॉवेल बोलते हैं। और इनके अलावा बाकी जितना भी अक्षर है एबीसीडी में, ए ई आई ओ यू को छोड़कर बाकी जितना भी अक्षर है वो सब हो जाता है हम लोग का कॉन्सोनेंट, ठीक है। तो याद रखिएगा कि वॉवेल कौन कौन होता है, पांच होते हैं, ए ई आई ओ यू, और इन पांचों को छोड़कर बाकी जितना भी एबीसीडी में अक्षर है वो सब हो जाएगा हम लोग का कॉन्सोनेंट। तो इसका प्रयोग जो है जब हम लोग ए एन लगाने के लिए सीखते हैं तब जो है हम लोग को यूज में आता है। जैसे कि आपको मिस बताई होंगी पिछले क्लासेस में कि ए ई आई ओ यू से शुरू होता है तो उसके आगे हम लोग क्या लगाते हैं, लोग एन लगाते हैं, और कॉन्सोनेंट से जो शुरू होता है उसके आगे हम लोग ए लगाते हैं लोग। तो ये जब आएगा तो हम लोग पढ़ लेंगे। अभी फ़िलहाल इसका एक्सरसाइज देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर जो है क्वेश्चन आंसर है तो इसको आप रहने दीजिएगा, ये आपको नोट्स में मिल जाएगा। भाषा की सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं, वर्ण कहते हैं। अंग्रेजी वर्णमाला में कितने लेटर्स होते हैं बताइए, तो छब्बीस लेटर्स होते हैं, अभी हमने बताया। लेटर्स को कितने भागों में बांटा गया है, दो भागों में, स्मॉल लेटर और कैपिटल लेटर। चलिए अब जो है ये आपको दिया हुआ है, <clears throat> इसको आपको लिखना है। जैसे देखिए ए लिखा है ना, तो ए बड़ा ए और छोटा ए दोनों साथ में लिख दिया यहाँ पर। देखिए वैसे ही आपको सब इसमें भरना है। जैसे एफ लिखा हुआ है तो एफ को क्या करिएगा, बड़ा वाला एफ यहाँ पर भरिएगा और फिर छोटा वाला एफ। वी लिखा हुआ है तो बड़ा वाला वी और छोटा वाला वी साथ में लिखिएगा। जे लिखा हुआ है तो बड़ा वाला जे और छोटा वाला जे, ये सबको अपने बुक में भर लेना है और ये खुद से भरना है, ठीक है। इसको आप भरिएगा अपने बुक में, और जिन लोगों के पास बुक नहीं है वो लोग कॉपी में उतार कर भरेंगे। अब देखिए दूसरा वाला दिया है fill up the blanks. Fill up the blanks में क्या लिखना है आपको, <clears throat> जो जो अक्षर यहाँ पर देखिए नहीं दिया है, जैसे यहाँ पर ए दिया हुआ है और ए के बाद सीधे सी दे दिया है, तो क्या नहीं दिया है, बी नहीं दिया है, तो यहाँ पे आप बी लिख दीजिएगा बीच में, ठीक है। उसके बाद सी है, उसके बाद क्या होना चाहिए, डी होना चाहिए, तो यहाँ पे आप डी लिख देंगे। उसके बाद जो है आपको ई है, तो ई के बाद आपको क्या यहाँ पर लिखना चाहिए, एफ लिखना चाहिए। जी है तो जी के बाद क्या लिखना चाहिए, एच लिखना चाहिए इधर। तो सारा जो है ए बी सी डी आपको लाइन से इसमें भर देना है, जैसे कि आपको एग्जाम में आप लोग भरते हो लोग। इसके अलावा जो है इसका हिंदी प्रोनाउंसिएशन आगे लिखना है डी वाले में, तो एफ है ना, तो इसको ऐसे लिख देना है, जैसे कि आपको फर्स्ट वाला क्वेश्चन में यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जैसे ये लिख कर दिया ना हिंदी में ए एफ एफ करके, वैसे ही आपको बगल में यहाँ पर लिख देना है एफ। आर दिया हुआ है ना, तो इसको आर आर जो अ पे आप एक लाइन बगल में खींच कर और र हिंदी में इसको लिख देना है, ठीक है। तो इसको भी आपको खुद से लिखना है, या अगर आपको ये नहीं समझ में आए तो आप अपने चैप्टर से भी मदद ले सकते हो। देखिए यहाँ पर आपको सब बगल में लिख कर दिया हुआ है कि हिंदी में किसको कैसे क्या बोलेंगे। देखिए तो यहाँ पर हिंदी में लिख कर दिया हुआ है ना, तो हिंदी में ऐसे ही जो है आपको इसमें देखकर भरना है। वैसे आप ये चाहो तो खुद से भी भर सकते हो। इसके अलावा जो है इसमें आपको वॉवेल छांटना है, मैंने बताया वॉवेल पांच होते हैं, ए ई आई ओ यू. तो बताइए बी आई आर डी में बर्ड में वॉवेल क्या है, आई है, तो आई भर लीजिए। हैट में क्या है, ए है, तो ए भर लीजिए।
Desk D E S K में ई है तो ई भर लीजिए। जी यू एन गन में जो है यू है तो यू भर लीजिए। D O double L doll में क्या है? ओ है तो ओ भर लीजिए। S I T S I T में सिट सिट में आई है तो आई भर लीजिए। H A R D hard में ए है तो ए भर लीजिए। टी ई एन टेन में जो है ई है तो आप ई भर लीजिए। F U double L full में जो है यू है तो यू भर लीजिए। इतना आपको काम करना है। जिन लोगों के पास बुक है वो लोग बुक में भर लेंगे, नहीं है वो लोग कॉपी में उतारेंगे और फिर भरेंगे। और <clears throat> जितना आप लोग को होमवर्क दिया जा रहा है आप लोग करिए। सारे बच्चे होमवर्क नहीं कर रहे हैं, ये बहुत गलत बात है। आप लोग एक दो दिन तो अच्छे से होमवर्क किए, उसके बाद देख रहे हैं कि सारे बच्चे जो हैं अच्छा से होमवर्क अपना नहीं कर रहे हैं, तो ये बहुत गलत बात है। होमवर्क सब किसी को करना है। रहने देते हैं आज के लिए इतना ही। Thank you very much.